हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिस 2024 सेशन के अंतर्गत पार्टिकुलर रेलवे के एक डिवीजन से दो बड़ी अपडेट यहाँ पे निकलकर सामने आ रही है, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे बात करेंगे Merit List के साथ साथ आपका कॉल लेटर भी जारी हुआ है और कॉल लेटर के साथ साथ आपको हम कुछ ट्रेड का कटअप भी बताएंगे और ये जो कटअप है अन्य डिवीजन के मुकाबले आपको यहाँ पे कम कटअप जो है देखने को मिल रहा है, मतलब लोएस्ट कटअप पे यहाँ पे कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सिलेक्शन किया गया है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि पार्टिकुलर कौन से डिवीजन की तरफ से दो अपडेट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वीडियो की शुरुआत करते हैं उससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पर फर्स्ट टाइम आए सब्सक्राइब नहीं किए फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि रेलवे का ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहां पर जरूर जरूर ऐड हो जाएगा ताकि फर्दर कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। जैसा कि आप लोगों को पता है कि WCR जबलपुर के तरफ से टोटल यहाँ पे 3015 पोस्ट पर एक्ट अप्रेंटिस भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, जिसमें टोटल बात करेंगे तो 6 डिवीजन आपको देखने को मिलते हैं। 6 डिवीजन में से आपका 3015 पोस्ट रिलीज किया गया था। इसमें से अगर बात करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए हेडक्वार्टर जबलपुर का डीवी का अपडेट आ चुका है, जबलपुर डिवीजन का डीवी का अपडेट आ चुका है, भोपाल का आ चुका है, CRWS भोपाल का आ गया है और यहाँ पे कोटा डिवीजन का आ गया है। बचा हुआ था कौन, वर्कशॉप कोटा। वर्कशॉप कोटा का भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है। इसके साथ साथ पार्टिकुलर यहां पे बात करेंगे तो भोपाल डिवीजन के जितने भी ट्रेड बचे हुए थे उन सभी का भी डीवी का अपडेट आ गया है। तो एक एक करके यहां पे सभी अपडेट को देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि भोपाल डिवीजन में कौन कौन सा ट्रेड का डीवी का अपडेट आया है, उसका अपडेट देखिए। तो यहाँ पे बात करेंगे भोपाल डिवीजन के अंतर्गत, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला आपको 21/2/2024 को अपडेट आया था कौन कौन सा ट्रेड का, तो कोपा, स्टेनोग्राफर, हिंदी इंग्लिश और डॉट्समैन सिविल का, तीन ट्रेड का आया था भोपाल डिवीजन का। उसके बाद यहाँ पे 23 फरवरी 2024 को अपडेट आया कौन कौन सा ट्रेड का, तो फीटर, पेंटर, जनरल से मैजोन, कारपेंटर, केबल ज्वाइंटर और यहाँ पे ब्लैक स्मिथ का। और अभी जस्ट अपडेट आ रहा देखिए 5/3/2024 के डेट में अभी अभी जो अपडेट किया गया है कौन कौन सा ट्रेड का, तो AC mechanic, electronics machinist, welder, wireman, information और communication system maintenance of Bhopal division. तो इतने सारे ट्रेड का अपडेट जो है आ चुका है। अभी भी कुछ ट्रेड बच रहे हैं हमारे अनुसार। अभी कौन सा ट्रेड बच रहा, तो आपका इलेक्ट्रीशियन बच रहा, ठीक है, और भी एक दो ट्रेड बच रहे हैं। तो उम्मीद है कि इसी वीक के एंड एंड तक आपका जो इलेक्ट्रीशियन वगैरह बचा हुआ है उसका भी अपडेट आपको देखने को जरूर से जरूर मिल जाएगा। पहला अपडेट हम लोगों ने देखा। दूसरा अपडेट हमारा निकल के आ रहा है वर्कशॉप कोटा का। बहुत सारे छात्रों का निरंतर यहाँ पे क्वेरी आ रहा था कि सर वर्कशॉप कोटा का नहीं आया, सबका आ गया, वर्कशॉप कोटा कब आएगा। तो लीजिए आपका यहाँ पे जो क्वेरी था वो भी यहाँ पे सॉल्व होते हुए दिख रहा है कि आपका workshop quota engagement of act apprentice for the year of 23 and 24, workshop quota engagement of act apprentice for 23 and 24। यहाँ पे देखिए आज ही के डेट में जो अपडेट किया गया है कि link for downloading document verification e call letter for act apprentice 23-24 workshop quota.
अब जैसे ही आपको अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आपको सीधा विजिट करना है PROFIT STUDY डॉट इन, वहां पे लिंक एक्टिव है, वहां से आप अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हो। अब जब ई कॉल लेटर डाउनलोड करिएगा, चाहे वर्कशॉप कोटा का या फिर भोपाल डिवीजन का, जो भी रेस्ट ट्रेड बचे हुए थे, तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और आपको अपना डीओबी डाल के यहाँ पे गेट स्टेटस पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने कॉल लेटर आ जाएगा। अब चलिए कॉल लेटर भी डाउनलोड हो चुका है। अब देखते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपसे मांगे गए हैं और कितना परसेंट पर कैंडिडेट का सिलेक्शन हो रहा है। तो पर्टिकुलर हम आ गए हैं कॉल लेटर पे। यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, जितने भी कैंडिडेट का चाहे WCR भोपाल में किसी भी डिवीजन में सिलेक्शन हुआ है, आपको ये सभी डॉक्यूमेंट लेकर जाना मैंडेटरी है। यहाँ पे बात करते हैं तो West Central Railway office of chief workshop manager personnel wagon repair shop Kota Rajasthan. ठीक है, यहाँ पे बात करेंगे तो देखिए पाँच तीन दो हज़ार चौबीस आज के डेट में आया है, ये सीरियल नंबर है, पर्टिकुलर कैंडिडेट का नाम, यहाँ पे पंजीयन संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर, ट्रेड आपका वेल्डर है जो गैस इलेक्ट्रिक से यहाँ पे रिलेटेड है। स्थान कहाँ जाना है आपको डीवी के लिए, तो सामुदायिक भवन in front of wagon repair shop Kota बत्तीस चालीस जीरो दो राजस्थान। यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। कब जाना है वो देख लीजिए। यहाँ पे सभी ट्रेड वालों को अलग अलग डेट में डीवी के लिए बुलाया गया है। यहाँ पे बात करेंगे तो पर्टिकुलर वेल्डर वालों को यहाँ पे बोला गया है कि 19 मार्च 2024 के डेट में सुबह 10 बजे तक उपस्थित होना है, सामुदायिक भवन in front of wagon repair shop Kota बत्तीस चालीस जीरो दो राजस्थान में। ठीक है, यहाँ पे आप आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा उसके रिगार्डिंग आप थोड़ा सा ध्यान से आप वीडियो को देखिएगा। देखिए, आपको उक्त तिथि को अपने साथ भरा गया ऑनलाइन आवेदन की मूल प्रति, जब वहां पे फॉर्म आप अप्लाई कर रहे थे तो उसका जो आपको एप्लीकेशन प्रिंट आउट मिला था वो लेकर जाना है। आवेदन एवं आवेदन प्रोसेसिंग फीस की रसीद, अगर आप अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस से होंगे तो आपने हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट किया होगा, उस पेमेंट का रसीद आपके पास होना चाहिए। दूसरा नंबर में बोल रहा कि दसवीं की अंक सूची एवं प्रमाण पत्र, टेंथ का, मैट्रिकुलेशन का मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। ठीक है, आईटीआई के सभी सेमेस्टर की अंक सूची, आईटीआई जिस भी ट्रेड से आपका होगा वो सारा ट्रेड का आपका मार्कशीट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। एवं कंसोलेटेड आईटीआई मार्कशीट भी ले लीजिएगा, आपने चाहे एनसीवीटी से कर रखा हो, एससीवीटी से कर रहा होगा, वो भी आपको साथ में लेकर जाना है। ठीक है, और यहाँ पे बोला गया है कि जिन अभ्यर्थी ने आरक्षण कोटे के तहत आवेदन किया है उन्हें निर्धारित प्रारूप अधिसूचना के साथ संकलन निर्धारित प्रारूप में समक्ष अधिकारी द्वारा ओबीसी, एसटी, एससी, ईडब्ल्यूएस जाति समुदाय का मूल प्रमाण पत्र भी लेकर जाना है। अगर आप एज का क्लेम लेना चाहते हैं, एज का रिजर्वेशन लेना चाहते हैं, तो आपको सेंट्रल रेलवे के फॉर्मेट में, ठीक है, रेलवे के फॉर्मेट में सेंट्रल लेवल का होना चाहिए, वो आपको यहाँ पे कार्ड सर्टिफिकेट बनवाकर लेके जाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है उनको मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी दिव्यांगता का प्रमाण पत्र के साथ जाना है। जो भूतपूर्व सैनिक होंगे उनका स्पष्ट यहाँ पे प्रमाण पत्र जो है उनके साथ होना चाहिए और जो भी डिस्चार्ज प्रमाण पत्र होगा वो भी आपको अपने साथ लेकर जाना होगा, ठीक है। तथा अधिसूचना के साथ संलग्न निर्धारित प्रारूप में शासकीय प्राधिकृत चिकित्सा द्वारा जारी स्वास्थ्य परीक्षण प्रमाण पत्र, जिसे मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो भी आपको अपने साथ लेके जाना है। सारा का सारा परफॉर्मा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, नहीं तो profit study dot in official website पे जाके आपको इंपॉर्टेंट करके एक सेक्शन मिलेगा, वहां पे सारा डिवीजन का परफॉर्मा आपको अपडेट है, चाहे कार्ड सर्टिफिकेट का बात करें, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का बात करें, वहां से जाके आप डाउनलोड करके अपना बनवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको आधार कार्ड लेके जाना है, पैन कार्ड लेके जाना है, फोटो युक्त पहचान पत्र ले लेना है, ठीक है। साथ ही अधिसूचना के अनुसार अन्य दस्तावेज की मांग की गई, इन सभी दस्तावेज की मूल प्रति उनके साथ दो सेट स्वयं सत्यापित एवं साथ में दो न्यूनतम पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स भी ले लेना है। तो जितना डॉक्यूमेंट आप लेके जाइएगा सभी डॉक्यूमेंट का दो दो कॉपी करवा लीजिएगा और उस पर सेल्फ अटेस्टेड मतलब खुद से साइन कर दीजिएगा। इसके साथ साथ दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स भी आपको लेकर जाना है। जरूरत पड़ने पर आपको एक या उससे अधिक दिन रुकने का व्यवस्था भी आपको खुद से करना होगा। ये पार्टिकुलर रेलवे की तरफ से आपको बताया जा रहा है। इसे अंतिम चयन सूची में आने का आपका कोई भी दावा नहीं बनता है। ये सिर्फ आपका डीवी के लिए है, ऐसा नहीं कि डी जितने कैंडिडेट का डीवी हो रहा सभी का ज्वाइनिंग हो जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये सारा अपडेट है, आपको यहाँ पे चले जाना है। देख लीजिए एड्रेस आपका माल डिब्बा मरम्मत कारखाना कोटा की तरफ से सभी कैंडिडेट को जो है आपका कॉल लेटर यहाँ पे जारी हो गया है। अब बात करते हैं कि कट ऑफ का। तो देखिए वेल्डर में जो कट ऑफ गया है वो डियर बहुत कम कट ऑफ आपका देखने को मिल रहा कि अप्रॉक्स आपका 68% पर कैंडिडेट को यहाँ पे कॉल लेटर जारी कर दिया गया है। कैटेगरी तो अभी बता नहीं पाएंगे, पर यह कंफर्म हो गया है कि 68% पर यहाँ पे कैंडिडेट का कॉल लेटर जारी हो रहा है, ठीक है। तो बाकी जैसे जैसे हमारे पास ट्रेड का अपडेट आते जाएगा हम आपको टेलीग्राम और यहाँ पे व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप में जो ग्रुप है वहाँ से कनेक्ट कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे भी बाकी सारा ट्रेड का आपको कट ऑफ एक एक करके हम वहाँ डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी इससे रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कॉल लेटर डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, नहीं तो profit study dot in official website पर जाके एडमिट कार्ड के सेक्शन से अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हो। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।